आज हम पढ़ेंगे पार्ट दस मीठी सारंगी एक गाउं में एक सारंगी वाला आया वह सारंगी बहुत अच्छी बजाता था रात में जब उसने सारंगी बजाना शुरू किया तब गाउं के बहुत से लोग इकठे हो गए सारंगी की मीठी आवाज और सारंगी बाले की बजाने की कला से गाउं के लोग दंग रह गए सब लोग कहने लगे कैसी मीठी सारंगी है आहा कितना आनंदा रहा है वहीं पास में बैठा हुआ, भोला भी लोगों की ये बाते सुन रहा था वह मन ही मन कहने लगा, इन लोगों को सारंगी बहुत मीठी लगी लेकिन मेरा मूँ तो मीठा हुआ ही नहीं, ये सब जूटे हैं थोड़ी देर बाद उसने सोचा की शायद सारंगी बाले के पास बैठने से मूँ मीठा हो जाए इसलिए वह सारंगी बाले के पास जाकर बैठ गया रात के 3-4 बजे जब सारंगी बाले ने गाना बजाना बंद कर दिया तब लोगों ने सारंगी वाले से कहा, महराज आपकी सारंगी बहुत ही मीठी है, हमें बड़ा ही आनंद आया, दो-चार दिन यहीं ठहरिये, ये बाते सुनकर भोला, मन ही मन जुन्जलाया, और सोचने लगा, ये लोग जूट तो नहीं बोल सकते, सारंगी मीठी जरूर है, तब तक रात जादा हो गई थी, इस कारण लोग घर नहीं गए, वहीं चौपाल में सो गए, सारंगी वाले ने भी सारंगी पर खोली चड़ाई, और उसे अपने सिरहाने रख कर सो गया, पर भोला को चैन कहा था, जब लोग नीन में खराटे लेने लगे, तब उसने चुपके से उठकर वह सारंगी उठा ली, और उपर का खोल उतार कर उसे जीब से चाटा, कुछ स्वाद नहीं आया, अब उसने सारंगी को खूब हिलाया, उसकी छेद को मुह के पास लगा कर मुह में उडेला, पर सारंगी से एक भी मीठी बून्द नहीं निकली, वह लोगों की बेवकूफी पर बहुत ही जुझलाया, अपकी बार उसने सारंगी को गाउं से बाहर दूर ले जाकर फेक दिया, वह लोगों की बेवकूफी पर हस्ता हुआ, अपनी जगह पर आकर चुपचाप सो गया, सवेरा होने पर जब सारंगी अपनी जगह पर नहीं मिली, तो सब लोग और सारंगी वाला बड़े दुखी हुए, लोग कहने लगे बड़ी मीठी सारंगी थी, पता नहीं कौन ले गया, बोला इस वात को ना सुन सका, और गुसे से बोला, क्या खाक मीठी थी, मैंने तो उसे अच्छी तरह से चाटा था, उसमें जरा भी मिठास नहीं थी, तुम सब लोग जोटे हो और बाबा जी की खुशामत करते हो, लोगों ने पूछा पर सारंगी है कहा, उसने कहा गाउं के बाहर पड़ी है, लोगों ने भोला की बेवकूफी पर सिर्फ पीट लिया, थैंक्यू चिल्डरन